सभी खादों के अंदर अगर आपको पूछा जाए कि सबसे पावरफुल वाला खाद कौन सा है तो आपके मुंह में यही वाला जवाब आएगा, DAP, diammonium phosphate. Diammonium phosphate यानी कि आपका DAP बहुत ही पावरफुल वाला फर्टिलाइजर इसलिए क्योंकि बहुत ही कम समय के अंदर वो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट दे देता है, आपकी फसल को स्ट्रांग बना देता है। इसीलिए आप DAP का इस्तेमाल करते थे और कर भी रहे हैं। लेकिन अभी हालत ऐसे हो गए कि DAP के जो भी रेट है और भी ज़्यादा बढ़ रहे हैं और उसके कारण आपके फसल के अंदर जो लागत है वो भी बढ़ रही है और उसके कारण आपका जो भी एक मुनाफा है वो घट रहा है। तो इसी मुनाफे को बरकरार रख के आपकी फसल की जो उपज है उसको और भी ज़्यादा बढ़ाकर अगर हम यह खर्चा कम कर सकते हैं तो बिल्कुल आपका मन इसमें ज़रूर लगेगा। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको सिंगल सुपर फॉस्फेट नहीं बताने वाले। आपको लगेगा कि यार ये फॉस्फोरस बेस्ड फर्टिलाइजर है तो ये क्या बताने, बता बता कर क्या बताएंगे, DAP की जगह आप सिंगल सुपर फॉस्फेट का इस्तेमाल करो, इतना ही बताने वाले। तो बिल्कुल भी नहीं। आज के इस वीडियो के अंदर आप DAP को किस नजरिए से इतना पावरफुल देखते हैं पहले तो उसको समझेंगे और फिर बाद में उसका अल्टरनेटिव आपको बताएंगे। आपको बहुत ही खुशी होगी कि आपके ज़मीन के अंदर अभी देखो, पहले एक बोरी DAP में जो काम होता था, अभी दो बोरी डालकर भी वो काम नहीं हो रहा है, क्योंकि ज़मीन के अंदर जो भी एक आपका पीएच है, अल्कलाइन पीएच हो रहा है और उसके कारण फसल में जो न्यूट्रिएंट का अपटेक है वो भी धीमा हो रहा है। उसके कारण एक बोरी की जगह दो बोरी, ऐसे आपके हालत और भी क्रिटिकल होते जा रहे हैं। लेकिन आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको जो नुस्खा बताने वाले हैं उसके अंदर आपकी जमीन भी ठीक ठाक होने वाली है और DAP से भी ज्यादा बढ़कर आपको रिजल्ट मिलने वाले हैं। तो बिना किसी देरी के हम शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले लाइक का बटन दबा देते तो और भी ज्यादा मजा आ जाता। तो चले DAP की जगह क्या इस्तेमाल करें, ये आपके मन में सवाल है। थोड़ा इसको थोड़ा सा बाजू में रखकर पहले हम समझते कि यार DAP की ही जगह क्यों। पहला तो एक बात है कि ये महंगा हो गया है। महंगा होने के कारण हमारे फसल को जो रेट मिलते हैं, और अभी एक DAP के बोरी से काम नहीं चलता है, दो से भी नहीं चलता, तीन तीन चार चार बोरियां डालने के बाद ही आपको रिजल्ट मिल रहा है। इसलिए हमें इसका अल्टरनेटिव ढूंढना बहुत ज़रूरी बनता है, इसीलिए हम इसका अल्टरनेटिव यहाँ पे ढूंढ रहे हैं, देख रहे हैं। तो यहाँ पे आपको समझना है कि DAP महंगा हो गया है। दूसरी बात, ये DAP की एक बोरी से काम नहीं चल रहा है, मतलब ज़्यादा DAP इस्तेमाल करना पड़ रहा है आपको ज़्यादा उपज के लिए, फिर भी ज़्यादा उपज में आपको दिक्कत आ रही है और इसके कारण बाकी न्यूट्रिएंट तत्वों की आपको कमी भी महसूस हो रही है, जो कि अलग से खर्चा बढ़ रहा है। न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी भी हम इसको कह सकते हैं। तो आप देखो ना, कैलकरस सॉइल, जो चुनखड़ी वाली ज़मीनें आप अभी फिलहाल के तौर पर देख रहे हो, वो पहले चुनखड़ी वाली नहीं थी। DAP वहाँ पे आप देखना, चुनखड़ी वाली ज़मीन के अंदर ज़्यादातर बागवानी वाली फसलें हुआ करती थी या फिर गन्ना लगाया जाता था। गन्ने के अंदर आपको पता है पानी पानी दिया जाता है, पानी के साथ एक एक दो दो तीन तीन बोरियाँ दे देकर DAP की बोरियाँ, रासायनिक खाद का इस्तेमाल कर करके वह कैलकरस सॉइल हो गई है और वो जो कैलकरस सॉइल का जो भी स्ट्रक्चर है और भी ज़्यादा बिगड़ता जा रहा है। तो उसमें भी वो यही एक कारण है, लेकिन वो विषय हटकर है। तो मैं यहाँ पे यही कहना चाहता था। तो कैलकरस सॉइल के अंदर आपको कैसे फेरस की कमी दिखाई देती, तो फेरस का अलग से ज़्यादा खर्चा, नाइट्रोजन का अलग से खर्चा पड़ रहा है, तो यही वो जड़ है जिसके कारण आपको ये सब खर्चा करना पड़ रहा है। तो यहाँ पे न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी मैंने उसी लिए कहा था। तो इन कारणवश हम DAP का अल्टरनेटिव ढूंढ रहे हैं, इसकी जरूरत हमें इसलिए पड़ रही है। तो दूसरा पॉइंट हमारा ये है कि भाई DAP को ही हम क्यों इस्तेमाल करते हैं, आखिर DAP ही क्यों? बाजार में इतने सारे प्रोडक्ट के आ, मतलब आपका दस छब्बीस छब्बीस है, बारह बत्तीस सोलह है, इतना सारा प्रोडक्ट होने के बाद, मतलब इतने सारे खादों के प्रकार होने के बाद भी हम DAP को ज़्यादा अच्छा क्यों मानते थे, यह पहले समझ लेते हैं। पहला बात है कि आप जब भी आपके फसल के अंदर DAP का इस्तेमाल करते हैं तो आपके फसल के अंदर जो पहला बदलाव होता है वो कैसे होता है, आपकी फसल जो होती है ना वो क्या होने लगती है, मोटी होने लगती है। मोटी समझ रहे हो, इसकी जो चौड़ाई है ये चौड़ाई बढ़ने लगती है और ये चौड़ाई बढ़ने के कारण आपको आपकी जो पत्तियां है वो भी बढ़ने लगती है। तो वो चौड़ाई, इंटरनोड का साइज वगैरह सब अच्छा दिखने लगता है। चौड़ाई बढ़ने के कारण फसल मोटी दिखती है, आपको मोटी फसल अच्छी लगती है और आपको पता भी है अगर फसल मोटी दिख रही है यानी कि वो सेहतमंद है। तो इसी फसल को सेहतमंद कराने के लिए आप क्या करते हो, DAP का इस्तेमाल करते हो, जो कि असल में होता भी है। आपने DAP का इस्तेमाल किया तो आपके फसल में इसी तरीके से बदलाव होता है, आपकी फसल मोटी होकर आपका जो भी फल भी होता होगा तो फलों का साइज भी चौड़ा होता है, साइज में भी और DAP बहुत ही अच्छा तरीके से कार्य करता है। तो आपका साइज बढ़ाने के लिए, फसल को मजबूत बनाने के लिए, फसल को मोटा और तंदुरुस्त बनाने के लिए आप DAP का इस्तेमाल करते हैं। यह पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि तभी हमें पता चलेगा कि इसका अल्टरनेटिव किसके लिए इस्तेमाल करना चाहिए। अभी आपके मन में होगा कि कई सारे यूट्यूबर या फिर कोई भी कंसल्टेंट हो गया या फिर एग्रोनॉमिस्ट आपको सजेस्ट करते हैं कि भाई DAP के अंदर डायअमोनियम फॉस्फेट है, फास्फोरस मिलता है, तो आप सिंगल सुपर फॉस्फेट का इस्तेमाल कीजिए। लेकिन मैंने वीडियो की शुरुआत में ही कह दिया कि भाई मैं आपको सिंगल सुपर फॉस्फेट से भी बढ़िया वाली एक जानकारी देने वाला हूँ, इससे भी आगे का एक चीज है जो अगर आप इस्तेमाल करोगे तो इससे भी बढ़िया रिजल्ट, DAP से भी बढ़िया रिजल्ट पाओगे। लेकिन पहले तो ये समझ लेते कि ये जो पहला वाला अल्टरनेटिव ये भी अच्छा है, लेकिन ये कैसे कार्य करता है बताता हूँ। DAP का इस्तेमाल करने के बाद DAP के जो भी रिजल्ट है वो आपको बहुत ही कम समय में दिखते हैं, इसलिए आपको लगता है कि DAP से अच्छा कोई फर्टिलाइजर नहीं है। लेकिन सिंगल सुपर फॉस्फेट का इस्तेमाल करने के बाद हार्वेस्टिंग तक उसके रिजल्ट धीरे-धीरे गति से आते रहते हैं, इसीलिए इसके जो रिजल्ट है वो आपको आंखों से दिखाई नहीं देते हैं या फिर आप उसे समझ नहीं पाते हो।
लेकिन सिंगल सुपर फॉस्फेट का रिजल्ट तो बिल्कुल मिलता है। जो भी किसान अगर सिंगल सुपर फॉस्फेट का इस्तेमाल करते होंगे, कमेंट में जरूर बताएं कि आपको सिंगल सुपर फॉस्फेट का रिजल्ट मिलता है या नहीं, जेन्युइनली बताइए, जिससे हमारा इंटरेक्शन भी बढ़े। तो इस तरीके से सिंगल सुपर फॉस्फेट भी आपके DAP की तरह कार्य करता है। DAP तेज गति से काम करता है इसलिए उसके जल्दी रिजल्ट, सिंगल सुपर फॉस्फेट धीमे गति से काम करता है इसलिए उसके थोड़े से आपको लेट रिजल्ट मिलते हैं। लेकिन हम इसका अल्टरनेटिव ढूंढने वाले हैं, तो इसके अल्टरनेटिव की तरफ हम जाने वाले हैं। तो हमारा जो अल्टरनेटिव होगा तो उसके अंदर क्या क्षमताएं होनी चाहिए मैं आपको बता देता हूँ। हमारा जो अल्टरनेटिव, जो भी हम DAP का अल्टरनेटिव ढूंढ रहे हैं, उसके अंदर फसल को चौड़ा करने वाला तत्व होना चाहिए, फलों की मोटाई बढ़ाने वाला तत्व होना चाहिए, फसल को तंदुरुस्त बनाने वाला तत्व होना चाहिए। ये तीन गुण अगर उसमें होगी तो ही हम DAP की जगह उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसके अंदर हम आपको बता रहे हैं कि हम आ, हम फास्फोरस का इस्तेमाल के लिए, मतलब देखो DAP का अल्टरनेटिव मतलब अठारह छियालीस हो गया, तो अठारह छियालीस मतलब क्या है, इसमें नाइट्रोजन और फास्फोरस है, तो इसके तौर पर हम सिंगल सुपर फॉस्फेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर थोड़ा थ्योरेटिकली देखा जाए तो यही सही लगता है, लेकिन प्रैक्टिकली देखा जाए कि DAP कार्य कैसे करता है और इसका अल्टरनेटिव के तौर पर आपको इस्तेमाल करना होगा ऑयल केक। अभी ऑयल केक मतलब क्या, खली, जिसको मराठी में पेंड भी बोलते हैं। तो ये जो खली होता है, ये जो ऑयल केक होता है, मूंगफली का हो गया, आपका सरसों का हो गया, तो जिस भी बीजों से आपका ऑयल निकलता है, तेल निकलता है, तेल निकलने के बाद जो बचा कुचा हिस्सा होता है उसके अंदर होता है प्रोटीन। अभी आपको आपके मन में आया होगा कि यार आप तो DAP की जगह कौन सा खाद इस्तेमाल कर रहे हैं वो बताने वाले थे, अचानक इसके ऊपर कैसे आ गए। तो आपको एक बात बता देता हूँ, इसीलिए मैंने आपको पहले जिन्होंने भगा कर वीडियो देखा होगा ना उनको कुछ समझने आएगा, इसलिए पहले से फिर से देख लेना। तो यहाँ पे इसीलिए मैंने पहले शुरुआत में आपको समझाया कि DAP हम उसका अल्टरनेटिव क्यों ढूंढ रहे हैं, दूसरा उसका ही अल्टरनेटिव कैसे और क्यों क्यों इस्तेमाल करना है, मतलब मैं जो अल्टरनेटिव बताऊंगा वो क्यों इस्तेमाल करना है, मतलब जड़ों का विकास हो गया, आपका फसल का मोटाई हो गया, या फिर फलों की मोटाई बढ़ाने के लिए और फसल तंदुरुस्त करने के लिए वो कार्य उसमें भी होने चाहिए अल्टरनेटिव के तौर पर। तो जब भी आप मूंगफली की खली हो गया, सरसों की खली हो गया, उसका इस्तेमाल आपके फसल के अंदर करते हो, तब आपके फसल के अंदर जड़ों को तो प्रोटीन मिल जाता है, क्योंकि इस खली के अंदर क्या होता है, ऑयल केक के अंदर क्या होता है, प्रोटीन होता है। नीम ऑयल केक तो और भी अच्छा, कैसे अच्छा, नीम ऑयल केक आपका फंगस हो गया या फिर आपका कीटक हो गया, इन दोनों से तो बचाव करता ही करता है, थोड़ा बहुत प्रोटीन भी देता है। तो ये बारिश के सीजन में आपको नीम ऑयल केक बहुत ही अच्छा रहता है और बाकी के सीजन में आपको मूंगफली सरसों का बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा। लेकिन हाँ, जो भी आप खली ला रहे हो, ऑयल केक ला रहे हो, वो भी जेन्युइन होना चाहिए। अभी उसमें भी मार्केटिंग हो गया है, उसमें भी इम्प्योरिटीज आ गई, उसमें भी मिलावट हो गई, तो यार मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। इसलिए ऑयल मिल में जाकर डायरेक्ट खरीद लेते हो तो और भी अच्छा रहेगा, किसी मार्केटिंग वाले से खरीदने से अच्छा है यह बात कि आप डायरेक्ट ऑयल मिल में जाकर खरीद ले। तो इस तरीके से ये जो ऑयल केक आप इस्तेमाल करेंगे, इससे होगा क्या, आपके जड़ों का विकास क्यों होगा, इसको प्रोटीन मिल जाएगा। तो प्रोटीन मिलने के बाद क्या होता है, आपकी जो पत्तियां होती है उन पत्तियों के अंदर जो फोटोसिंथेसिस है या फिर पत्तियों का साइज है वो भी अच्छी तरीके से बढ़ जाता है, पत्तियां भी हेल्दी हो जाती है। इससे क्या होता है, स्टोरेज बढ़ने लगता है, फोटोसिंथेसिस ज्यादा होता है। तो फोटोसिंथेसिस ज्यादा होने लगा तो वो स्टोर होगा, आपका जो भी एक ग्लूकोज वगैरह तैयार होगा वो स्टोर होने लगा तो अपने आप फसल की जो मोटाई है वो बढ़ने लगेगी। फसल की मोटाई बढ़ गई यानी कि आपका स्टोरेज बढ़ गया है। और यही स्टोरेज जब आपका फूल से फल तैयार होता है तो उन फलों के अंदर चौड़ाई बढ़ाते वक्त आपको यही स्टोरेज काम आता है। इसके अंदर जो भी मीठापन आता है ना आपके फलों के अंदर, वो मीठापन सिर्फ इस स्टोरेज के कारण आता है। अगर आपके फसल के अंदर स्टोरेज कम हो तो आपके फलों के अंदर मिठास भी कम होगी। तो मिठास बढ़ाने के लिए या फिर फलों का साइज बढ़ाने के लिए आप इस स्टोरेज का किसी भी तरीके से इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये जो खली है ये किस तरीके से कार्य करती है ये तो आपको पता चल गया है। अभी इसका माइनस पॉइंट क्या है बताते हैं। तो इसका माइनस पॉइंट कुछ भी नहीं है यार, इतना अच्छा है। तो बात आपको यहाँ पे ये समझनी है कि जब हम खली का इस्तेमाल करते हैं तो वो जब आपके जमीन के अंदर जाती है तो ये सिर्फ आपके फसल को फायदा नहीं देती है, आपके जमीन के अंदर जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, P S B, K S B, trichoderma, mycorrhiza, इनको भी बढ़ाने में बहुत अच्छी तरीके से मदद करती है। तो आपको इतना ही बात करना है कि अभी देखो गोबर की खाद अगर इस्तेमाल करने जाएंगे, गोबर की खाद का भी अल्टरनेटिव मैंने खली ही बताया है। क्यों? गोबर की खाद के अंदर भी प्रोटीन होता है, हालांकि गोबर की खाद अच्छा होता है, लेकिन बात क्या है, गोबर की खाद महंगी ज़्यादा है, एक जगह से दूसरी जगह पे लाना, उसको डालना, उसको मिक्सिंग करना, वो बहुत ही मुश्किल वाला सिस्टम बन गया है जिससे खर्चा बढ़ता है। लेकिन ये तो सिंपल वाला है, ऑयल केक लाओ, उसका आप भुगा बनाओ यानी कि पाउडर बनाओ और आपके ब्रॉडकास्टिंग फर्टिलाइजर के अंदर मिक्स करो, जैसे कि एसएसपी के साथ मिक्स करो और डाल दो, आपको बढ़िया वाला रिजल्ट मिल जाएगा। अभी रह, रही बात इसके प्राइस की कंपैरिजन की, अभी देखो रेट तो कम ज़्यादा होते रहते हैं, इसलिए मैं एग्जैक्ट अमाउंट नहीं बताने वाला। अभी देखो उदाहरण के तौर पर अठारह छियालीस की एक बोरी की जितनी भी कीमत होगी, आप दो बोरी डालने वाले थे, दो बोरी की जितनी भी कीमत है उतनी ही कीमत का आप अगर, अगर आप ऑयल केक लाओगे या फिर शुरुआत करने के लिए आप दो बोरी का इस्तेमाल करने वाले थे, तो होता है ना कई बार कि यार नया चीज़ है, रिजल्ट नहीं आया तो फसल खराब हो जाएगी, ये बंदा बोल रहा है इसके ऊपर विश्वास कैसे रखे। और मैं भी कहता हूँ कि यार आंख बंद करके किसी पे भी विश्वास नहीं रखना है, मेरे ऊपर भी नहीं। तो यहाँ पे लॉजिक के साथ अगर हमें जाना पड़े तो अगर आप दो बोरी का इस्तेमाल करने वाले थे तो आपको क्या करना है, सिंपल वाला एक बोरी निकाल कर आपको उसकी जगह पे ऑयल केक लाना है। मतलब एक बोरी का कीमत जितना भी होगा उतने ही कीमत का ऑयल केक लाओ और दूसरे बोरी के साथ उसको मिक्स कर दो और आपके बेसल डोज के अंदर डाल दो, आपका काम हो जाएगा। आपको बहुत ही शानदार रिजल्ट हार्वेस्टिंग तक मिलेगी इस खली के। खली लॉन्ग टर्म में बहुत ही अच्छा काम करता है, बिल्कुल आपके सिंगल सुपर फॉस्फेट से तो कई गुना ज़्यादा। सिंगल सुपर फॉस्फेट एक आपका चार पाँच महीने बाद उसका रिजल्ट खत्म हो जाएगा, लेकिन इस ऑयल केक के कारण जो आपके ज़मीन का पीएच कम होगा, बैक्टीरिया माइक्रो माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो गए, फंगस हो गए बेनिफिशियल, वो भी अच्छी तरीके से बढ़ते हैं। तो ये सब फायदा आपको मिल जाएगा। तो इस तरीके से आपके DAP की जगह हम इस्तेमाल कर सकते हैं ऑयल केक। वो भी आपने अगर दो से एक बोरी पे आ गए, आपको कॉन्फिडेंस आ गया कि यार ये जो बोल रहा था बहुत ही अच्छा हुआ, फसल भी अच्छा है, तो अभी हम एक काम करते हैं, दोनों की दोनों बोरियां निकाल कर पूरा का पूरा खर्चा ऑयल केक के अंदर लगा देते हैं। तो ऑयल केक के अंदर का अगर खर्चा करोगे तो अच्छा भी है। अभी एक दूसरा आज की खास बात में मैं एक बात करने वाला हूँ कि यार देखो, कालाबाजारी होती रहती है, इस साल भी होने वाली है। जैसे कि यूरिया का शॉर्टेज कर दिया, DAP का शॉर्टेज कर दिया, जिससे रेट बढ़ जाते हैं, दाम इतने ज़्यादा बढ़ जाते हैं कि किसान का दिमाग बंद पड़ जाता है कि अभी करे तो क्या करे। तो अभी करे तो क्या करे, कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ अन्य निर्माता को फॉलो करो और ये सभी चीज़ों को फॉलो करोगे। अभी और भी आगे हम आपको बजट में या फिर आपको जो भी क्राइसिस आते हैं ना आपके खेत के अंदर, DAP का शॉर्टेज कर दिया, ये इस दवाई का शॉर्टेज कर दिया, ये दिक्कत आ गई, उन सभी के यार देखो मुसीबत है तो हल भी है, तो ये उसका बहुत ही अच्छा हल है। तो इस तरीके से हम एक के बाद एक हल आपके लिए लाते रहेंगे, जिससे आपका जो भी जीवन है खेती का वो भी आसान हो जाए। और लेकिन उसके लिए आपको सिर्फ क्या करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, जिससे हमारे आने वाले वीडियो आपको समय पे मिल सके। और लाइक नहीं किया है यार, इतना ईमानदारी से आपके लिए कोई भी कंपनी का प्रोडक्ट स्पॉन्सरशिप हम लेते नहीं, इतना जेन्युइनली बताते हैं आपके लिए। पाँच मिनट का वीडियो हो सकता था, लेकिन हमने इतना एक्सप्लेन करने के लिए दस मिनट लगा दिया, जिससे आपको इसका महत्व भी अच्छी तरीके से समझ आए। तो इसके लिए इतना मेहनत के लिए आपका एक शेयर बनता है, एक रिक्वेस्ट है निर्माता फैमिली को हेल्प करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिएगा। और मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान jai kisan.